तो स्विगों नमस्कार आज की इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं function of the placenta बहुत इंपोर्टेंट है बच्चों प्रिविएस क्लास के अंदर बात किये थे कि प्लेसेंटा क।्या है upp móक करिए चैनलो थी उसके लृब्लेसेंटा है उसका अनुपात क्या होता है उसके बास कीर शाहथ में उस्ते..." साथि साथ में वीडियो के अंदर के अंदर रग्वी खंचर केसे ऊनला स्वा है। Circulation through the placenta, rakt presentation कैसे होता है? For face के द्वारा rakt presentation होता है, उसके बारे में बात किए. Placenta का तीस रोव वीडियो है, जिसके अंदर बात करेंगे, कि placenta के क्या-क्या function होते हैं. बच्चों, आप जानते हैं कि सबसे important function होता है, कि placenta के द्वारा जो मदर का बलड है उस बलड के अंदर oxygen है nutrient है वो किसको मिलता है fetus को मिलता है भून को मिलता है भून के द्वारा वास्ट प्रोडेक्ट होता है वो वास्ट प्रोडेक्ट किसको वापिस भेज जिया जाता है मेंटीनुल बोरण के दवारा मदर को थीकिछ तो इस प्रकार से प्लेशंटा का मेंतुपुन डोल रहता है साथ ही साथ में सिंके फंक्सन के बारे में बात करते हैं फ्लेशंटा घरभाउस्ता के दोरान पाय जाने वाला एक operates उपर किया जाते हैं प्लेसेंटा के दोवारा किये जाने वाले पर्मु कारिये निम्द प्रकार के हैं देखिएगा function के बारे में बात करते हैं सबसे पहले इसके six function होते हैं बग्चों बहुत ही important है एक के बारे में बात करेंगे हड़ बनाने की कोई जरूरत नहीं है सबसे नहीं इसके पहले respiratory function का काम करेंगा placenta ब्लूसरा है निउट्रि स्टिव फंक्षन रहेगा promotion संबंदित कारियर रहेंगे excretory फंक्षण रहेगा उसके बात में protective function के रूप में कार्य करेंगा placenta दूस्के बात में production of the हार्मॉन कई एसे प्लेसेंटा के द्वारा हार्मॉन का प्रोडेक्शन होता है और प्रोडेक्शन आफ द इम्मुनिटी रोग प्रतिरोदक समता का भी प्रोडेक्शन होता है तो इस प्रकार से शिक्स प्रकार के कारिय है या फंक्शन है जो प्लेसेंटा के अंदर देखने क लला है क्या परकार से ठिगना में क्षारता है क्षर्टा कौन सा होता है फ्सक्राइब की operates ज्यादा कौन सा होता है में पर चाँबता है यह हाता है जो मैसे अंदर गार्डब्लेंचु साथी साथ में लास्ट में यह आता है कि प्लेसेंटा के क्या क्या फंक्षन होते हैं लिखिए ठीक है तो प्लेसेंटा के फंक्षन के अंदर तो एक तो रेस्पिरेट्री संबंदित एक पोशन संबंदित एक एक स्क्रेट्री संबंदित और हार्मोन का प्रोडेक्शन और इम oxygen गरन करता है CO2 का त्याग करता है माता से इंटर्विलाई इस्पेस में आने वाले ओक्सिक्रित रख्त का अम्लाइकल वेन के द्वारा भून तक पहुंचाया जाता है तथा इसमें CO2 इंटर यूटिलाइन वेन द्वारा वापस मदर के रख्त में मिल जाती है अम्लाइकल वेन औक्सिकरित रख्त फितस तक ले जाती है और अम्लाइकल आर्ट्रीक मोश्यकर यूग द्रच फिटस में फिटस से इंटर्विलाई इस्पेस तक लाती है गेसों का आदान परदान डिफ्यूजन दारा होता है बच्चों इसके अंदर ये बताया गए है कि रेस्परेटरी फंक्शन जिसके अंतरगर्थ आप जानते हैं कि मेटरनल ब्लड जिसके अंदर क्या होता है ऑक्सीजन होता है वह किसको देगी मेटरनल ब्लड को इस प्रकार से मैं कहूं कि प्लेशेंटा के अंदर पाया जाने वारा जो इंटर विलाई इस्पेस है वह भागती मेहत्वपूर्ण भूमिका निबाता है क्योंकि इंटर विलाई इस्पेस के 20 में या मेटरनल और फिटल ब्लड है उसके के 20 में क्या होता है एक्सेंज होता है तो सबसे पहले इसलिए इंपोर्टेंट है डिसके अंतरगर्द सब्राइब का महत्व rays पन्ट्रोल हथ AUDI दूसरी बात करते हैं कि इस प्रकार से खूल मुझार अधाननी पर दन होता है डिफ्यूजनल के दवार ता है दूसरी बात करते हैं nutritive function भुर्ण को इसके विकास के लिए सभी पौसक पदात जैसे glucose है लेपीड है एमीनो अम्मल है विटामिन्स है खनीज लवण है आधी प्रयाफ्ट मातरा में आफसे होते हैं माता के इंटर्विलाई इस पेस तक आने वाले रक्त में इन पदातों की बहुत होती है जहां से यह भुर्ण तक पहुंचाया जाता है इस प्रकार से इस पर स्थ है कि प्रेसेंटा के प्रेसेंटा फिटस की पोशन सम्मद्धी आफसेक्ताओं की पूर्टी करने के लिए मैतोपुर्ण भूमिका निभाता है गरवस शिशु तक भिन-भिन पोशन पदातो होता है कि अब न्यू के बारे में बात करते हैं जिस परकार से इन कर रही है उसी परकार सेAl Blood के अंदर कह भूर्ण को जोता है विंट मिन है टॉमिंट सारे सारे इसके अंदर पाए जाते हैं तो उस ब्लड के दुआरा क्या है भुन को मिलता है ठीक है और यह जो एक पोसर्पदार्थ है वो उसकी आपूर्ती है डूरिंग दे अलग अलग परकार की वीडियो के दुआरा यह क्या है जो न्यूट्रिंट है पोसर्पदार्थ है वो मदर टूफीटस के अंदर एंट्री करता है उसके बाद में बात करते हैं एक्स क्रेटरी फंक्शन मतलब जो वास्ट प्रोडेक्ट है वो कैसे बाहर निकलते हैं बुरु होती है बच्चों इसके अंदर क्या हो रहा है कि वास्ट प्रोडेक्ट जिसके अंदर बोडी के अंदर ऑक्सीज़नेट्र ब्लड गया फिर बाद में वापिस अंब्लाइकल आर्टरी है वो इसके साथ में उडिया है क्रेटीनिन है तो यह सारे सारे किसको लाकर करके इंट एक barrier की रूप में कार्य करती है ये माता के रक्त में मौझूर कई हानिकार तत्वों को भुरुण तक लाने से लेकर उनको रोकना उनकी सुरुख्जा करता है हालांकि माता और भुरुण में पाई जाने वाला ये barrier incomplete होता है यही कारण है कि कई हानिकार agent जैसे रूबेला वाइरस पोलियो वाइरस खस्रे का वाइरस टीवी का वाइरस मलेलिया परजीवी आधी प्लेसेंटल बेरियर को पार करते हुए माता के भुर्ण में पहुंच जाते हैं इस प्रकार से बच्चों एक protection का काम भी कौन करता है मदर का बलड और फीटस के बलड जैसे एंट्री होगा उनके पोस्तिक पतार नीट्रेंटेंट है वो जाएंगे तो साथ-साथ में वह बेरियर का काम करता है प्रन्तु यह बेरियर मतब रोकने का काम करते हैं कोई भी माइक्रो और्गनिजम है वो मदर टू फीटर्स के अंदर ट्रांसपर नहीं होता है हालांकि उसके अंदर होता क्या है कि ये बेरियर होता है वो इनकम्प्लीट होता है जैसे कई ऐसे जो जीवानू है वो क्या है वो एंट्री कर देते हैं जैसे खसरा है फोलियो है इसके क्या वायरेस से मेलरिया पेराशुयों यह मदर से फीट्स को क्या हो सकता है किएओ टारंस हो सकता है और से किया कर सकता है भी मार कर सकता है तो प्रोटेक्षिन का भी काम कुछ क PG तो मतला होता है उसके अजियक कि द्पलेशेंटा के सकुछ-ट और करती है इनके दौआ कई हार्मों इस्तरावित किये जाते हैं जो कि गरबावस्ता के दौराण अत्यमेंतों वहते हैं प्लेसेंटा दोरा उत्पन होने वाले परमुक्ष हार्मॉन निन्म है अब प्लेसंटा के अंदर क्या होता है कि एक प्लेसंटा भी एक endocrine gland की तरह करता है और उसके अंदर कई प्रकार के अर्मॉन होते है देखिएगा बच्चों ये हार्मॉन जो बहुत इंपोर्टेंट है आप जानते होंगे कि human chorionic gonadotropin human chorionic gonadotropin human chorionic gonadotropin hcg glycoprotein होता है इसका उत्वादन प्लेसेंटा की syncytiotrophoblast के द्वारा होता है बहुत ही important है बच्चों प्लेसेंटा के जो syncytiotrophoblast है उनकी लेर से कौन सा हार्मोन सिक्रेट होता है uely SCG द्यान रखना रातानिक तथा कार्यात्मक रूपस से ये pus गरंती द्वारा सिक्रेशन leut graduation hormone के समान होता है इनके द्वारा निम कारये शंपादित होते हैं बच्चों आपने देंगा होगा कि leut十asis हार्मोन जो puse gland हैünde वहां से सिक्रेट होता है उसी के समान इसका कार्य होता है आप जानते हैं कि लिटिनाइजिंग हार्मॉन है वो फ्रेग्नेंसी को मेंटेन करता है प्रेग्नेंसी के परतम सिख सब्ता तक कॉर्पस लिटियम का मेंटेनेंस करना कॉर्पस लिटियम द्वारा प्रोजेश्ट और नामक हार्मॉन को सिक्र होते हैं और पहला हार्मॉन है human chorionic gonadotropin जिसको HCG बोलते हैं और यह HCG हार्मॉन होता है वह बहुत ही important रहता है pregnancy को maintain करने का काम करते हैं दूसरी हार्मॉन के बारे में बात करते हैं human placental lactogen SPL बोलते हैं जिसको human placental lactogen lactogen SPL यह हार्मॉन placenta की syncyteotrophoblast के द्वारा उत्पादिद होता है इस हार्मॉन को human chorionic sometotrophin के नाम से भी जाना जाता है human chorionic sometotrophin के नाम से भी जाना जाता है यह बुरुन की और amino acid glucose आधी पोसक पदातों के इस्तांतरंड में helpful होते हैं बच्चों यह SPL हार्मॉन होता है क्या लिखा हुआ है SPL हार्मॉन human chorionic lactogen SPL human sorry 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 human placental lactogen क्या लिखा हुआ है human placental lactogen human placental lactogen यह हार्मॉन का है सीग्रेंड होता है routine 화 च्जिनची ट्रोफो ब्लाष्ट की जो आउटर लैर है कि इस ओपादन होता है इस हार्मॉन का other name क्या है बच्चों ध्यान रकना human chorionic sometotrophin होता ker और ये हार्मोन होता है बच्चों SPL हार्मोन होता है ये भुरुन की एमिनो अमल ग्लुकोज आधी पोसक पदारतों को इस्तांतरन करने के लिए हेलफूल होता है इस प्रकार से मदर टू फीटरस के अंदर एमिनो अमल ग्लुकोज आधी पोसक पदारतों होते हैं वो क्या करत प्रेगनेंसी को बनाए रखने में में भूमिका निबाता है वो प्रोजेश्टरोन के साथ में मिलकर के प्रेगनेंसी को मेंटेंड करने का काम करती है अब इनका लेवल घट जाएगा बढ़ जाएगा तो एसी कंडिशन के अंदर एबोर्शन तक होने की संभावना रहती है तो एस्टुजन और फ्रोजेश्टोर्ण हर्मोन है यह बहुत इस्पॉंसीबल होते हैं और यह कहां से उत्पादन होते हैं प्लेसेंटा से उत्पादन होते हैं दूसरा है प्रोजेश्टोरण प्रेगनेंसी के कच्प्रियाग कॉर्पपवर्टियम से क्या होता है सिक्रेशन होता है और उसके बाद में प्लेशन्टा इसका उत्वाजन करती है प्रोजेस्टान के कार्ये क्या उते हैं ये अ Eli के साथ मिलकर कई त्रेगंची को बनाए रखता है प्रोजेश्ट्रोन और इस्ट्रोजन फ्रेगंची निके दौरान माता में होने वाले वी बिन प्रिटिनों के लिए जिमेदार होते हैं इस प्रकार से मैं कहूं कि प्लेशेंटा के द्वारद फ्रो फ्रोस ही को on का मान्वोत है और यह also pregnancy को supports करनी का काम करती है यह हार्मोन जो बोड़ी के अंदर वीभीन प्रकाल के एमनों और हैं उसको क्या करते हैं ट्रांष्पर mother टूअर के अंदरस्फर करने के लिए रेस्पोंसीबल होते हैं लास्ट फंक्शन ले में बात करते हैं अध्यों ध्यान रखेगा प्रोडेक्शन ऑफ इम्मिनिटी इम्मिनिटी का उत्पादन करना इम्मिनोग्लोबिन जीव यह मदर तो इम्मिनोग्लोबिन जी बहुत ही इंपोर्टेंट है तो इम्मिनोग्लोबिन क्या है एक एक ग्लाइको प्रोटीन है और जैसे कोई पी एंटिजन बोडी के अंदर आता है तो एंटिजन बोडी के अंदर आता है तो एंटिजन बोडी का फॉर्मेशन करेगा और यह एंट ग्रीजन है micro organism है उसको क्या करेगा देश्टोई करेगा तो इस प्रकार से मदर टू फीटस वाया देश्ट प्लेजेंट इम्मिनोगलोविन है वो आता है फीटस के अंदर और बोडी को इम्मुनिटी पावर है उसको बड़ाने का काम करता है इमिनोगलोबिन जी के माता से फीटस तक इस्तानतरण में भी साइक होता है जो की फीटस को अनेक बीमारियों से बचाने में रिलफफुल होते हैं यह वाला कोशन है बच्चों यह वाला इम्मुनिटी वाला है वह बहुती इंपोर्टेंट है कई बार एक्जाम के अंदर अया हुआ है कि mother to fetus, why are the placenta, which type of immunoglobin are transferred, आपका question होना साहिए, immunoglobin G, immunoglobin G है, body के अंदर immunity power बड़ाने का काम करती है, बच्चों आपने जाना, आप जानते हैं कि all types of the immunoglobin, a formation of the antibodies, एम्मुनिन इपके करेगा, का बढ़ाने का कम करते हैं तो इस प्रकार से बच्छों जो फ़ेसंट्र मृसंट के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले कौन सा फंक्षन था। रिश्पिरे टेंटीव फंक्षन संच prophetin function फ्रोटेकटिव function production of the hormone estrogen progesterone SPL और HGG यह च्यार प्रकार के हार्मोन है उसका क्या करते हैं production का काम करते हैं production of the immunity immunity mother to fetus immunoglobin जो transfer होता है body के अंदर क्या है immunity को बढ़ाने का काम करता है इस प्रकार से आज के इस वीडियो के अंदर क्या पड़े function of the placenta आज के लिए इतना ही धन्यवाज